श्रीगुरू तेग बहादूर साहिब जी के चार सुवे प्रकाश पर छतिसगर सिक समाज द्वारा नगर किर्टन भ्रमण यात्रा निकाली गए जिसका सर्व समाज द्वारा जगह जगह स्वागत किया गया श्रीगुरू तेग बहादूर साहिब जी के चार सुवे जैनती के उसर प्रकाश पर वपर समर्पित शताब्दी समागम के तहर चतिसगर सिक समाज रायपूर द्वारा नगर किर्टन भ्रमण यात्रा निकाली गई जो राजधानी रायपूर से चलकर भिलाए द्रुग रायपूर रायपूर पहुंचेगी इसी कड़ी में नगर किर्टन भ्रमण यात्रा का आग्मान रईवार को द्रुग में हुआ जिसका भवी स्वागत सिक समाज द्वारा किया गया और पंच प्यारों को फूलों की मा बद्वितरन किया गया साथ ही इस नगर भ्रमण यात्रा में अगुवाई करते हुए चतिजगर राज आयोग के अधियाक्ष महेंद्र सिंग छाबडा ने निउस्ट्रीम के समक्ष अपनी प्रतिक्रिया दी साथ ही सीक्व समाज के पताधिकारियों ने भ्रमण यात्रा के बारे में अपना संदेश दिया इसक्व समाज सक्ति रोल गुल्दारा स्चेशन रोल राफूर यहां सियातर पर अभूद्रियों कारिकारियों चत्छु। हमारे नवे गुरू सिर्वी तेका चार्व साथ पर रहा रहा है और उसका एक संदेश यात्रा आपके पहुंचिए और बड़ी कुछी की बात है कि हर जगा हमारी सिफ्षमाज के लोगों पहुंचा है कर रहे हैं और हमें बहुत दूसरे दिन और बात का ननुबहत हुंचि पूरे प्रदेश में उनके प्रतिर मेर्भाती भー्रमारी समत भी है और सबी दर्म नों को लेड़ के चलने के इस संदेश यात्रा में जीवन के उनके कारकाल के प्रतिक звिय न है मैं पूरे चतिसगड के सिख समाज को स्रीकुर तेख बांदर जी के 400 साला प्रगास बहुत बहुत दढ़ाई जेता हूँ जी बते हैं जो सिंदेश जातरा आ रही है एक रायपूर मेरे हमारे बड़े बीर बाहिसाव का बहुत बहुत प्रावला जी का जो के पूरे सुद्धिगर को एक पर मालम बुरूर है सभी गुर्दवारों में हर जगा एस लेज़ा तरह पुचा रहे हैं और इनका बहुत बहुत दन्वाज यो रैपुर संगल का यो साथ में सभी सभी को जोड रहे हैं और इस चार्सों साला प्रकास देड़े का लख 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 उता है और सभी संग दो वह है लिगा खालसा वह मैं अर्विंदर सिंग कुराना दान सेवादाल गुद्वारा शरीगुरु सिंग सभा दुरु हम दुरु की समुख साथ संगा सबसे पहले तो हमने बाई मतंदर सिंग चाबरा जी और उनकी पुरी टीम का बहुत-बहुत दन्यवाद करते हैं कि उन्होंने ये उपराला कि इन्होंने उपराला किया कि इन्होंने पूरा यात्रा को गुमाने का एक प्रयत्न किया जिसमें समुख साथ संगा ना सिर्फ सिंग दन्यवाद का इसमें सयोग रहता है कि वो सब श्रीगुरु गर्ण साहब जी माराजी के दर्शन कर सकें और जो श्रीगुरु टेग उन तक ये बात पौँ सके उसका ये उपराला पूरे सिक समाज ने किया है हम सभी गुरु की समुख साथ संगत हमारे सिर्फ सिंग शावराजी और उनके पूरे सातियों का बहुत बहुत धन्यवाद करते है कि उन्होंने ये उपराला किया और आगे भी हम वाईगो जी से अंदाज करते हैं कि वह ये उपराला करते रहें ताकि समुख सिक समाज एक दर्में होके खटे होके ये अपना जो गुरु मराजी ने ये आदेश दिया था कि सभी दर्म एक है उनका ये पालन कर सके हैं ये यात्रा रायपूर से आरम होके डोंगर गर में जाएगी उपू